नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं अपने YouTube चैनल TOTAL VACANCY पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से BTSC और बिहार स्वास्थ्य विभाग के रिगार्डिंग में एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी को बताने वाला हूं। तो आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से आप सभी देखिएगा। बिहार स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से एक नया लिस्ट भी जारी कर दिया गया है, एक नया रिजल्ट जारी किया गया है, जहां पर कि 1000 प्लस लोगों के नाम को जारी किया गया है। साथ ही में BTSC के माध्यम से भी एक नया सूचना जारी किया गया है। कंप्लीट आप लोग को जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। साथ में जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पर नए आए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल सेट कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, जानकारी के ऊपर चलते हैं और आप सभी को डिटेल्स में जानकारी बताते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले बात करने वाले हैं बिहार स्वास्थ्य विभाग की रिगार्डिंग में एक नया लिस्ट जारी कर दिया गया है, जहां पर कि 1000 से प्लस लोगों के नाम जारी कर दिए गए हैं। जहां पर कि आप लोग देख सकते हो 1016 लोगों के नाम को जारी किया गया है और इन सभी को विभिन्न क्षेत्रों पर पदस्थापित किया गया है। अब ये कौन से, जो कि यहाँ पर कैंडिडेट्स हैं वो भी मैं यहाँ पर आपको जानकारी दे देना चाहता हूँ। उसके बाद आगे की जानकारी जो कि BTSC के रिगार्डिंग में है वो आप लोग को बताएंगे। तो आपको पता होगा दोस्तों, बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता जो कि परीक्षा परिषद के माध्यम से यहां पर आप सभी के लिए जो कि वैकेंसी निकाला गया था और ये वैकेंसी था जो कि जूनियर रेजिडेंट के लिए, जिसके लिए Counselling भी हाल ही में कराए गए थे, आयोजित हुए थे। और उसके बाद यहां पर आप सभी का एक तरीके से रिजल्ट मेरिट लिस्ट जारी हो चुका है और आप लोग यहां पर देख सकते हो। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी है उन सभी कैंडिडेट्स के लिए। सबसे पहले सीरियल नंबर, फिर मेरिट नंबर, फिर रजिस्ट्रेशन नंबर, नेम क्या है, उनका नाम क्या है, डेट ऑफ बर्थ, आपका यहाँ पर जेंडर, आपका कैटेगरी, आपका यहाँ पर सिलेक्शन कैटेगरी और उसके बाद लास्ट में आपका पोस्टिंग प्लेस कहाँ पर है वो यहाँ पर जारी कर दिया गया है। तो ये एकदम बहुत ही बड़ी खुशखबरी आप सभी के लिए होने वाला है। जो भी लोगों के नाम को जारी किया गया है आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा ही खुशखबरी आप सभी के लिए होगा। साथ ही में मैं दोस्तों यहाँ पर BTSC के रिगार्डिंग में एक वीक सूचना जारी किया गया है, वो भी मैं आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूँ। बिहार तकनीकी सेवा आयोग के माध्यम से सूचना है, वेबसाइट आप लोग देख सकते हो B T S C dot Bihar dot N I C dot in officially website है। और ये मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ऑफिशियली वेबसाइट पर आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये वेबसाइट पर क्यों नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि ये एक तरीके से ईमेल आईडी के माध्यम से भेजा गया। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि प्रश्न पूछते हैं और उनके जवाब पर ये जो कि ईमेल आईडी के माध्यम से जवाब आता है। तो यहाँ पर जैसा कि ये ईमेल आईडी जो आपको देख रहे हो, यहाँ पर इन्होंने ये सवाल पूछा था, उसके बाद इनको जवाब मिला। अब ये जवाब जो कि क्या सवाल पूछे थे ये मैं आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूँ। तो इनका यही पूछना था कि जो यहाँ पर BTSC के माध्यम से जेई की बहाली 2019 के ही समय में आया है, उसका प्रक्रिया क्या है, क्योंकि आपको पता होगा वो बहाली को जो कि न्यायालय के माध्यम से, जो कि हाई कोर्ट के माध्यम से अपडेट दिया गया कि नए सिरे से बहाली निकाली जाए, पर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के पास बहुत सारे लोग गए और यहाँ पर इस बहाली में सुप्रीम कोर्ट तक लेके गए। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट है इस बहाली में स्टे लगा दिया है, यानी कि अभी विज्ञापन भी इसके लिए जारी नहीं हो पाएगा।
आप लोग भी समझ रहे हो कि एक केस के कारण, जी हाँ दोस्तों, एक केस के कारण से 2019 की बहाली कितना समय तक रुक रही है और क्या-क्या प्रक्रियाएं हो रहा है। जिस समय में इन लोग को नौकरी करके आ, जो कि एक तरीके से नौकरी करना चाहिए, उस समय में अभी ये लोग आवेदन ही फिर से करेंगे, क्योंकि बहाली तो एक, एक तरीके से नए से स्टार्ट कर दिया गया है, नए सिरे से। अब बाकी जो, जो कि सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से अपडेट आता है वो अब देखने वाला होने वाला है कि क्या अपडेट आता है। बाकी ये लोग आप लोग अपडेट ये पढ़ सकते हो, इंपॉर्टेंट जानकारी है जो स्टूडेंट्स जो कि यहाँ पर जेई के कैंडिडेट्स हैं उन सभी के लिए। और BTSC आयोग का भी यही कहना है कि जब तक न्यायालय और उन लोगों का कोई भी आदेश नहीं आ जाता है तब तक इस भर्ती के विज्ञापन प्रकाशित नहीं होंगे। और जो आया था न्यायालय के माध्यम से कि नई जो कि सिरे से बहाली निकाली जाए, उस पर भी अभी के समय में स्टे लगा हुआ है। तो ये बात आप लोगों ने समझ पाए होंगे दोस्तों। साथ ही में दोस्तों जीएनएम के दाखिले के नाम पर कई सारे लोगों से करोड़ों की ठगी किया गया है। सौ छात्रों से एक करोड़ रुपए की ठगी किया गया है, जिसके रिगार्डिंग में अखबारों के माध्यम से जारी किया गया है, जो आप यहां पर देख सकते हो। एक चेक का भी यहां पर जो कि बाउंस हो गया वो यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी ये पूरा अपडेट आप लोग पढ़ सकते हो, जो भी हमारी Anm के छात्र हैं, जीएनएम के छात्र हैं, वो सभी के लिए ये इंपॉर्टेंट होगा। बाकी आज के इस वीडियो के माध्यम से यही कुछ जानकारी आप सभी को बताना था। अगर आपको जानकारी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना भूलिएगा। मिलते दोस्तों कोई इशू में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, thank you.